हेलो दोस्तों, नमस्कार। दिन भर की बड़ी खबर बिना देरी के बताते हैं। जहां सबसे पहले बताएंगे आईएनएस ब्रह्मपुत्र में लगी भीषण आग, बुरी तरह क्षतिग्रस्त हुआ अपना वॉरशिप। दोस्तों एक नाविक भी लापता। तो वहीं बताएंगे आखिर कैसे लगी आईएनएस ब्रह्मपुत्र में आग। तो वहीं नेपाल के पीएम बनते ही ओली ने दिखा दी अपनी औकात, उठा दिया सीमा विवाद का मुद्दा, भारतीय इलाकों पर कर दिया दावा। बताएंगे क्या कहा ओली ने। तो वहीं सैटेलाइट में कैद हुई चीन की नापाक चाल, पेंगोंग तसो पर बना दिया ब्रिज, अब आसानी से ला सकेगा वो सैनिकों का टैंक। दोस्तों बताएंगे युद्ध में कैसे चीजों को आसान करने के लिए नापाक चाल चल रहा है China. तो वहीं बताएंगे bangladesh का आरक्षण विरोध अब हिंदू विरोध में जाकर बदल गया है। बताएंगे क्यों कैसे प्रदर्शनकारी माइक लेकर हिंदू पर ऐसी ऐसी धमकी दे रहे हैं, आप भी जानकर हैरान रह जाएंगे। तो वहीं दोस्तों आज के बजट में लाडली बहना योजना को लेकर क्यों आ रही है बड़ी खबर, सारी जानकारियां बताएंगे। बस आप आराम से वीडियो के अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले अपने भारत का निरंतर विकास चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद अवश्य कह दीजिएगा। अब चलते हैं पहली बड़ी खबर की तरफ, जहां नेपाल के पीएम बनते ही ओली ने उठाया सीमा विवाद का मुद्दा, भारतीय इलाकों पर कर दिया दावा। क्या कहा इन्होंने आपको बता दें। नेपाल के नवनियुक्त प्रधानमंत्री K.P Sharma Oli ने सोमवार को कहा कि भारत के साथ सीमा से जुड़े मुद्दों को कूटनीतिक तंत्र के माध्यम से हल करने के लिए सहमति है और काठमांडू अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा के बारे में स्पष्ट और दृढ़ है। प्रतिनिधि सभा में विश्वास मत हासिल करने के एक दिन बाद सांसदों के सवालों का जवाब देते हुए ओली ने कहा कि सरकार इस बात पर दृढ़ और स्पष्ट है कि 1816 की सुगौली संधि के अनुसार लिम्पियाधुरा, कालापानी और लिपुलेख सहित महाकाली नदी के पूर्व में स्थित क्षेत्र नेपाल के हैं। ओली ने कहा कि संघीय संसद और नेपाल सरकार का रुख देश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े मुद्दों को लेकर स्पष्ट और दृढ़ है। ओली ने कहा कि नेपाल एक नया मानचित्र अपनाया है जिसे 2017 में संविधान में दूसरे संशोधन के माध्यम से शामिल किया गया है और इसके अनुलग्नक 3 में उल्लेख किया गया है और हमारी अंतर्राष्ट्रीय सीमा के बारे में अभूतपूर्व राष्ट्रीय सहमति बनी है। ओली ने 15 जुलाई को नेपाल के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली थी। यहां तक कि पीएम नरेंद्र मोदी जी ने भी ओली को प्रधानमंत्री बनने पर बधाई दी, लेकिन ये नहीं पता था कि ओली प्रधानमंत्री बनते ही अपनी औकात दिखाने लगेंगे, वो फिर चीन समर्थित एजेंडे को हवा देने लगेंगे, ये किसी ने नहीं सोचा था। लेकिन अब ऐसे बयानबाजी के बाद भारत भी अपना अलर्ट हो गया है और ओली के इस बात का भी जवाब भारत जरूर देगा, लेकिन समय आने पर। बहरहाल आपका जवाब देना चाहेंगे दोस्तों ओली को, जो प्रधानमंत्री बनने से पहले तो भारत को लेकर बड़े ही अच्छे रुख अपना रहे थे, लेकिन जैसे ही पीएम का पद मिल गया वो अपना रंग दिखाने लगे, वो बताने लगे कि वो अपनी चाल से बाज नहीं आएंगे। तो दोस्तों वहीं बड़ी खबर आपको बता दें, जहां आईएनएस ब्रह्मपुत्र में लगी भीषण आग, बुरी तरह क्षतिग्रस्त हुआ वॉरशिप, एक नाविक भी लापता। दोस्तों आग की चपेट में आया आईएनएस ब्रह्मपुत्र हादसे के बाद एक तरफ झुक गया। जी हां, नाविक भी लापता। बता दें, भारतीय नौसेना के मल्टीटास्किंग युद्धपोत आईएनएस ब्रह्मपुत्र में 21 जुलाई को आग लग गई थी। बताया जा रहा है कि जहाज में आग उस वक्त लगी जब उसकी मरम्मत की जा रही थी। आग ने धीरे धीरे विकराल रूप ले लिया, जिसके बाद बंदरगाह में मौजूद अन्य जहाजों के दमकल कर्मियों की सहायता से सोमवार सुबह आग पर काबू पाया गया। युद्धपोत में आग लगने की वजह से वो एक तरफ से झुक गया है। काफी प्रयासों के बाद भी आईएनएस ब्रह्मपुत्र को सीधा नहीं किया जा सका। आग लगने के बाद जहाज पर मौजूद एक नाविक को छोड़कर सभी को बचा लिया गया है। अभी भी उस नाविक की तलाश की जा रही है, लेकिन अभी तक उसका कुछ भी सुराग हासिल नहीं हो पाया है, ना कुछ पता चल पाया है। युद्धपोत में लगी उस आग की वजह भी अभी तक साफ नहीं हो पाई है कि वो आग लगी तो लगी क्यों। हालांकि भारतीय नौसेना ने आग की जांच के आदेश दे दिए हैं। जी हाँ, ऐसे में आशा करते हैं कि वो लापता नाविक भी जल्द से जल्द मिल जाएगा। तो वहीं बता दें, सैटेलाइट में कैद हुई चीन की चाल, पेंगोंग तसो पर बना दिया ब्रिज, अब आसानी से ला सकेगा वो टैंक। जी हाँ, लद्दाख में चीन अपने विस्तारवादी मंसूबों को अंजाम देने से बाज नहीं आ रहा है। पूर्वी लद्दाख में ड्रैगन ने इन्हीं मंसूबों के मद्देनजर पेंगोंग तसो झील पर ब्रिज बनाने का काम लगभग पूरा कर लिया है। हाल ही में सैटेलाइट से ली गई तस्वीरों में ये पुल साफ साफ दिखाई दे रहा है। ये ब्रिज लद्दाख के खुरनाक इलाके में झील के सबसे संकरे हिस्से पर बनाया गया है, जो लद्दाख के उत्तरी और दक्षिणी हिस्से को जोड़ रहा है। बताया जा रहा है कि यह ब्रिज जल्द ही इस्तेमाल में लिए जाने लायक हो जाएगा। साथ ही इस ब्रिज के पूरी तरह से बन जाने के बाद चीन लद्दाख में अपने विस्तारवादी मंसूबों को अंजाम देने के लिए मजबूत स्थिति में आ जाएगा। इस ब्रिज के जरिए चीन की सेना को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने में ज्यादा समय नहीं लगेगा और वो किसी भी ऑपरेशन को जल्द अंजाम देने की स्थिति में होंगे। यानी कि एक तरफ ऊपर से China ये दिखाता है कि वो बॉर्डर पर शांति चाहता है और दूसरी तरफ युद्ध की तैयारी में लगा हुआ है। उसको पता है कि वो अपनी आदत से बाज नहीं आ सकता, वो विस्तार नीति को कभी जिंदगी में भी नहीं छोड़ पाएगा और यही सबसे बड़ा कारण है कि वो बैक डोर भारत के खिलाफ साजिशें रचता रहता है। जी हाँ, इस पर आपका क्या टेक होगा दोस्तों, comment में अवश्य बताइएगा। लेकिन आपको बता दें, भारत भी अपना कम नहीं, भारत भी लगातार हर तरीके से चीन को मुंहतोड़ जवाब देने की तैयारी में लगा रहता है। भारत का एक ही उसूल है जो कि सबसे बेहतरीन और सबसे बेस्ट है। भारत हमेशा से यह कहता है कि हम आगे से किसी को छेड़ेंगे नहीं और अगर कोई आगे से हमको छेड़ता है तो पीछे से उसको छोड़ेंगे भी नहीं। जी हाँ, तो वहीं दोस्तों आपको बता दें, bangladesh में आरक्षण के खिलाफ प्रदर्शन अब हिंदू विरोध में बदल गया। जी हाँ, प्रदर्शनकारी माइक लेकर दे रहे हैं ऐसी ऐसी धमकी। बता दें, पड़ोसी देश bangladesh में आरक्षण को लेकर लोगों ने शेख हसीना सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। स्थिति यह है कि देश भर में बड़े पैमाने पर हिंसा हो रही है। सरकारी नौकरियों की कमी से आक्रोशित प्रदर्शनकारी आरक्षण प्रणाली को खत्म करने की मांग कर रही है। इस बीच अब आरक्षण के खिलाफ जारी प्रदर्शन bangladesh में हिंदुओं के विरोध में बदलता जा रहा है। दरअसल उन्नीस सौ में pakistan के खिलाफ bangladesh के मुक्ति संग्राम में हिस्सा लेने वाले लोगों के परिवार को सरकारी नौकरियों में 30 प्रतिशत तक आरक्षण दिया जाता था, जिसके खिलाफ अब लोगों ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। लेकिन दोस्तों, इस बीच कुछ ऐसी वीडियोस भी सामने आई हैं जो इस बात की तस्दीक दे रहा है, इस बात की तस्दीक कर रहा है कि यह विरोध प्रदर्शन अब हिंदू विरोधी होता जा रहा है। सोशल मीडिया पर bangladesh से वीडियो वायरल हो रहा है, जिसको लेकर दावा किया जा रहा है कि आरक्षण के विरोध में जारी हिंसा अब हिंदुओं के खिलाफ में बदलती जा रही है। यहाँ तक बताया जा रहा है कि हिंसा की आड़ में प्रदर्शनकारी हिंदू लोगों का घर तक फूंक रहे हैं। दोस्तों, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स यानी ट्विटर जो पहले हुआ करती थी, उस पर एक जितेंद्र प्रताप सिंह नाम के यूजर ने वीडियो पोस्ट किया है, जिसको लेकर उन्होंने दावा किया है कि bangladesh में जारी हिंसक प्रदर्शन अब भारत विरोध और हिंदू विरोध में बदल दिया गया है। जी हाँ, प्रदर्शनकारी माइक पर बोलते दिखाई दे रहा है कि भारत जादेर मामार बारी बांग्ला छारो तारा तारी, यानी कि इसका अर्थ होता है जिनके चाचा का घर भारत है वे bangladesh को जल्दी से जल्दी छोड़ दें। जी हाँ दोस्तों, आप ये ट्विटर अकाउंट का स्क्रीनशॉट भी देख पा रहे होंगे जहां पर क्लियर लिखा हुआ है। तो वहीं किसी यूजर ने दावा करते हुए लिखा है कि पता चल रहा है कि bangladesh में जो थोड़े बहुत हिंदू बच गए हैं, इस हिंसा की आड़ लेकर उनके भी घर फूके जा रहे, उन पर हमला किया जा रहा है और पूरे bangladesh में भारत विरोधी माहौल बनाया जा रहा है। दोस्तों, ऐसे में अगर ये बात वाकई में सच है तो bangladesh में हिंदुओं पर घनत्व तरीके से, पुरजोर तरीके से अत्याचार हो रहे हैं। ऐसे में भारत की मोदी सरकार क्या कदम उठाती है दोस्तों, वो देखने वाली बात रहेगी। बहरहाल जांच का विषय है, इसकी जांच होनी चाहिए। अगर आप भी मानते हैं तो comment में जांच होनी चाहिए लिखना मत भूलिएगा। दोस्तों, इस खबर में कोई दो राय है ही नहीं कि हिंदुओं को लेकर प्रदर्शन नहीं हो रहा होगा। दरअसल ये प्रदर्शनकारी मोस्टली विपक्ष पार्टी की ओर से आते दिखाई दे रहे हैं, जो कि हमेशा से भारत विरोधी रही है, हिंदुओं के विरोधी रही है। ऐसा संभव हो सकता है कि यह खबर वाकई में बिल्कुल सटीक हो। जी हाँ, तो वहीं प्रताड़ित हिंदुओं को दुत्कार और बांग्लादेशियों को न्योता, बीजेपी ने सीएम ममता से पूछ लिया कड़ा सवाल। बता दें, बांग्लादेशी प्रदर्शनकारियों का सपोर्ट करने चली थी ममता बनर्जी। अब ऐसे में बीजेपी ने जमकर घेरा है बांग्लादेशी प्रदर्शनकारियों को सपोर्ट करने वाली ममता बनर्जी को। बता दें, जिस प्रकार से बांग्लादेशी प्रदर्शनकारी इस माहौल से भागकर बहुत से बांग्लादेशी भारत की ओर कूच कर रहे हैं, ऐसे में bangladesh की सीमा से सटे प्रदेश पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बांग्लादेशियों को खुला निमंत्रण दे दिया है। आपको याद होगा उन्होंने जो बयान दिया था, जिसके बाद अब केंद्र सरकार में बैठी और पश्चिम बंगाल में मुख्य विपक्षी की भूमिका निभा रही बीजेपी ने ममता के इस बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया दी। प्रदेश में बीजेपी के सह प्रभारी अमित मालवीय ने कहा कि ममता बनर्जी राज्य और केंद्र के बीच कामकाज और दायित्वों के बंटवारे की सीमा का उल्लंघन कर रही है। उन्होंने ममता बनर्जी पर मुस्लिम तुष्टीकरण और हिंदू विरोध का भी आरोप लगाया। जी हाँ दोस्तों, bangladesh की सीमा से सटे प्रदेश पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बांग्लादेशियों का खुला समर्थन दिया था। उन्होंने कहा कि जो भी बांग्लादेशी संकट की इस घड़ी में उनके राज्य में आएगा उनका स्वागत किया जाएगा, जिसके बाद बीजेपी ने करारा जवाब दिया है। बहरहाल आपका जवाब क्या होगा दोस्तों बताना मत भूलिएगा। जो संविधान को ताक पर रखकर, नियम कानूनों को ताक पर रखकर ऐसा बयान दे रही है कि वो राज्य की नहीं बल्कि पूरे भारत की मुख्यमंत्री हो। बहरहाल दोस्तों, आपकी अब जो भी राय हो बताना मत भूलिएगा। तो वहीं आपको बता दें, यहाँ छिपे 40 से ज़्यादा पाकिस्तानी आतंकी आधुनिक हथियारों से लैस सेना ने बनाया खास प्लान। जी हाँ, करीब 40 से 50 पाकिस्तानी आतंकवादियों का एक समूह कथित तौर पर जम्मू क्षेत्र के पहाड़ी जिलों के ऊपरी इलाकों में छिपा हुआ है। सुरक्षा बलों ने उन्हें पकड़ने के लिए इन इलाकों में बड़े पैमाने पर आतंकवाद विरोधी अभियान शुरू किया है। क्षेत्र में घुसपैठ करने में सफल रहे ये आतंकवादी अत्यधिक प्रशिक्षित हैं और उनके पास कुछ सबसे आधुनिक और एडवांस हथियार भी है। इन हथियारों में नाइट विजन उपकरणों से सुसज्जित अमेरिकी निर्मित एम फोर कार्बाइन राइफलें भी शामिल है। इंडिया टुडे टीवी ने सूत्रों के हवाले से लिखा है कि इन आतंकवादियों के पास चीनी स्टील कोटेड गोलियाँ भी हैं जो बुलेट प्रूफ वाहनों को भेदने में सक्षम है। जम्मू संभाग में सक्रिय पाकिस्तानी आतंकवादी पहाड़ी और जंगलों में होने वाले युद्ध में भी माहिर है। वे अलग अलग इलाकों में छोटे छोटे समूहों में काम करते हैं। खुफिया जानकारी मिलते ही सेना के जवानों ने आतंकवादियों को ट्रैक करने और उनका पीछा करने के लिए घेराबंदी और तलाशी अभियान शुरू किया है। इसके अलावा सांबा में भारत pakistan अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर सुरंग का पता लगाने का अभ्यास चल रहा है और आतंकवादियों के ओवरग्राउंड वर्कर्स यानी ओजीडब्ल्यू पर कार्रवाई की जा रही है। ऐसे में आप लोग all the best Indian army कहना मत भूलिएगा। तो वहीं बता दें, तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयब एर्दोगन ने ग्रीस को दी धमकी, ज़रूरत पड़ी तो साइप्रस में नौसैनिक बेस बनाने के लिए तैयार जैसा दिया बयान। जी हाँ, तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयब एर्दोगन ने एक ऐलान के बाद से यूरोप में सियासत गर्मा गई है। एर्दोगन ने कहा कि अगर ज़रूरत पड़ी, आवश्यकता पड़ी तो तुर्की साइप्रस में नौसैनिक अड्डा बनाने के लिए तैयार है। एर्दोगन ने तुर्की की सेना के साइप्रस पर हमला करने के 50 साल पूरे होने के मौके पर यह बयान दिया। हालाँकि यह द्वीप अब बट चुका है। तुर्की की सरकारी न्यूज़ एजेंसी अनादोलू की रिपोर्ट के मुताबिक 21 जुलाई को एर्दोगन ने कहा, यदि ज़रूरी हो तो हम साइप्रस के उत्तर में एक बेस और नौसैनिक अड्डे का निर्माण कर सकते हैं। एर्दोगन तुर्की के आक्रमण के 50 साल पूरे होने के मौके पर शनिवार को उत्तरी साइप्रस गए थे और वहाँ से आने के बाद ये भड़काऊ ऐलान किया। तो वहीं अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव से पहले आया बहुत बड़ा सर्वे, ट्रंप या फिर कोई और राष्ट्रपति बता दें, अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden आगामी राष्ट्रपति चुनाव की रेस से बाहर हो गए हैं। ये बात अब पूरी दुनिया जानती है। अब दुनिया में करोड़ों लोगों की नज़र इस बात पर है कि आखिर अमेरिका का अगला राष्ट्रपति कौन होगा, क्योंकि यहाँ बात सिर्फ़ पद की नहीं बल्कि उस चेहरे की है जिसके व्हाइट हाउस में बैठते ही कई ग्लोबल समीकरण बदल सकते हैं। वर्ल्ड ऑर्डर में वो बदलाव आ सकता है जो शायद कई देश नहीं चाहते। ट्रंप ने दावा किया है कि वो एक फ़ोन कॉल पर रूस यूक्रेन का वॉर रुकवा देंगे, यूक्रेन के अरबों डॉलर की मदद रोक देंगे, चीनी कंपनियों पर कड़े बैन लगा देंगे। ऐसे में सभी की नज़रें उस सुपर पावर सीट पर टिकी है जो व्हाइट हाउस में रखी है। सवाल है कि आखिर दुनिया की सुपर पावर सीट पर बैठेगा तो कौन बैठेगा। इसको लेकर अमेरिका में कई चुनावी सर्वे भी सामने आए हैं जो हम आपको अभी बता रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं सीबीएस के सर्वे की, जहाँ पर इस सर्वे में 48 प्रतिशत लोगों की पसंद कमला हैरिस है, जबकि इक्यावन प्रतिशत यानी 51 परसेंट लोग ट्रंप को पसंद करते हैं, यहाँ पर ट्रंप जीते तो वहीं दूसरा है इकोनॉमिस्ट के सर्वे का, जहाँ उनतालीस प्रतिशत लोगों ने कहा है कि कमला हैरिस जीतेंगी, जबकि चौवालीस प्रतिशत लोग मानते हैं कि ट्रंप की जीत होगी। यहाँ भी ट्रंप जीत गए तो वहीं तीसरा है फॉक्स न्यूज़ का सर्वे, जिसमें अड़तालीस प्रतिशत लोगों ने कमला हैरिस को चुना है, जबकि 49 यानी उनचास प्रतिशत लोगों का मानना है कि इस टक्कर में ट्रंप की जीत होगी। ऐसे में इसमें भी ट्रंप जीत गए तो वहीं एनबीसी न्यूज़ के सर्वे की बात करें तो पैंतालीस प्रतिशत लोगों ने माना है कि कमला हैरिस जीतेंगी, जबकि सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने ट्रंप का साथ दिया है। यहाँ भी ट्रंप जीत गए। तो वहीं अगला है रॉयटर्स इप्सोस के सर्वे की, जहाँ बयालीस प्रतिशत लोगों ने माना है कि कमला हैरिस की जीत होगी, जबकि तैंतालीस प्रतिशत लोगों ने कहा कि ट्रंप जीतेंगे। यहाँ भी ट्रंप की जीत। तो वहीं दोस्तों अंतिम की बात करते हैं जो सबसे बड़ा न्यूज़ चैनल है अमेरिका में, जी हाँ सीएनएन के सर्वे की, जहाँ सीएनएन के सर्वे में 45 प्रतिशत लोगों के मुताबिक कमला हैरिस की जीत होगी, जबकि सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने कहा है कि ट्रंप अमेरिका के अगले राष्ट्रपति होंगे। यहाँ भी ट्रंप जीतते नज़र आ रहे हैं, यानी कि हर एक मीडिया, हर एक सर्वे एजेंसी के इस सर्वे में ट्रंप ही जीतते नज़र आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों गौर करने वाली बात यह है कि कमला हैरिस भी ट्रंप से पीछे नहीं रही, बस एक दो वोट प्रतिशत से पीछे है, जो कि आप बराबर ही मान सकते हैं। ये मान सकते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस के बीच में कांटे की टक्कर होने वाली है इस बार, और हो सकता है कि ये चुनाव फॉल भी हो जाए। जी हाँ दोस्तों, लेकिन दोस्तों हमारा आपसे ये सवाल है, भारी मात्रा में comment में ज़रूर जवाब दीजिएगा, क्या ट्रंप को टक्कर दे पाएँगी कमला हैरिस? क्या ट्रंप से आगे निकल पाएगी कमला हैरिस? क्या अमेरिकी राष्ट्रपति कुर्सी हासिल कर पाएँगी ये, जिस कुर्सी पर दुनिया का हर एक व्यक्ति, हर एक बड़ा से बड़ा नेता बैठने के बाद सुपर पावर बन जाता है, क्या उस कुर्सी को कमला हैरिस ट्रंप के को पछाड़ते हुए बैठ पाएँगी? जवाब देना मत भूलिएगा दोस्तों, भारी मात्रा में जवाब दीजिएगा वीडियो को देखते देखते। तो वहीं आपको ये भी बता दें, कमला हैरिस को मिल चुका है इस पूर्व राष्ट्रपति का समर्थन, लेकिन बराक ओबामा ने दे दिया है झटका। क्या कहा बता दें, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा और प्रतिनिधि सभा की पूर्व स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने चुनाव से पीछे हटने के राष्ट्रपति बाइडन के फैसले की रविवार को तारीफ़ की। हालाँकि दोनों नेताओं ने डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मीदवार के रूप में उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के नाम का तत्काल समर्थन करने से परहेज किया। हालाँकि पूर्व राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने हैरिस को अपना समर्थन देने की पूरी तरीके से घोषणा कर दी, लेकिन बराक ओबामा ने तगड़ा झटका दे दिया। बराक ओबामा ने बयान में कहा कि आने वाले दिनों में हम अनजाने रास्तों से गुजरेंगे, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी पार्टी के नेता एक ऐसी प्रक्रिया बनाने में सक्षम होंगे जिससे एक उत्कृष्ट उम्मीदवार उभर कर सामने आएगा। जी हाँ, अब ऐसे में ओबामा ने जिस प्रकार से कमला हैरिस को सपोर्ट ना करके झटका देने की कोशिश की है। क्या बराक ओबामा इस बार फेल हो जाएँगे? जो भी राय हो दोस्तों बताइएगा ज़रूर। तो वहीं बड़ी खबर बता दें, pakistan चीन से ले रहा J thirty one fighter jet, क्या भारत भी खरीदेगा अमेरिकी एफ़ थर्टी फाइव? लड़ाकू विमान विशेषज्ञ ने किया खारिज। जी हाँ, चीन का J thirty one fighter jet चर्चा में आ गया है। अभी तक ये विमान परिचालन में नहीं आया है, लेकिन इसकी तस्वीरें हर ओर दिखाई दे रही है। इस बीच रिपोर्ट आई है कि चीन ने कथित तौर पर पाकिस्तानी वायुसेना को जे थर्टी वन स्टील्थ लड़ाकू विमान की पेशकश की है, यानी ऑफ़र दिया है pakistan को। ऐसे में सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या भारत को अमेरिका से एफ़ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान खरीदने से जुड़ी बातचीत करनी चाहिए? जे थर्टी वन को जानने से पहले जे ट्वेंटी के डेवलपमेंट और परिचालन पर नज़र डालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि चीन के विमानों को लेकर जितने दावे होते हैं उनकी कई बार हवा निकल जाती है। जी हाँ दोस्तों, बता दें क्या भारत वाकई में एफ़ थर्टी फाइव खरीदेगा? दरअसल वर्तमान में भारतीय वायुसेना की ताकत सुखोई थर्टी एम के आई है। इसके अलावा सबसे लेटेस्ट विमान राफेल मिग ट्वेंटी नाइन मिराज दो हज़ार और जगुआर के बेड़े भी हैं। यूरेशियन टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक भविष्य में एफ़ ट्वेंटी वन और राफेल भी शामिल हो सकते हैं। हालाँकि एफ़ थर्टी फाइव के तुरंत उपलब्ध होने की संभावना नहीं है। ऐसे में अभी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि Bharat F thirty five fighter jet खरीदे। तो वहीं आपको बता दें, भारत ईरान चाबहार पोर्ट समझौता दुनिया के लिए बना सीक्रेट, पाकिस्तानी कर रहे हैं इसकी जमकर तारीफ़, अब भड़क सकता है अमेरिका। जी हाँ, भारत और ईरान के बीच चाबहार बंदरगाह के लिए हुआ समझौता न केवल दोनों देशों बल्कि पूरे इलाके के लिए मील का पत्थर माना जा रहा है। भारत इस डील के बाद अब रशिया तक आसानी से माल भेज सकेगा। तो वहीं अफ़गानिस्तान के लिए भी अब ब्लैकमेल करने वाले pakistan पर से निर्भरता घटाने का मौका, बड़ा मौका मिल गया है। वहीं अब ईरान के बंदरगाह संगठन के प्रमुख ने खुलासा किया है कि भारत के साथ हुए चाबहार समझौते के कुछ हिस्से को गोपनीय रखा गया है। ईरानी अधिकारी का कहना है कि इसका उद्देश्य अमेरिकी प्रतिबंधों के कारण होने वाली समस्याओं से बचना है। इस खुलासे के बाद जहाँ पाकिस्तानी विशेषज्ञ भारत के रुख की तारीफ़ कर रहे हैं, तो वहीं अमेरिकी विश्लेषक इससे बौखलाए हुए हैं। तो दोस्तों वहीं बता दें, pakistan के दोस्त तालिबान ने दिया तगड़ा झटका, POK को पाकिस्तानी इलाका मानने से ही कर दिया खारिज। आखिर क्या है मामला बता दें, तालिबानी सरकार ने अब pakistan को बड़ा झटका दिया है। हमने ये खबर आपको कल ही बताया था, लेकिन आज pakistan ने भी इस पर क्या रिएक्शन दिया वो बताने वाले हैं। अफ़गानिस्तान की तालिबानी सरकार ने pakistan के कब्जे वाले कश्मीर के दावे को मानने से ही सिरे से खारिज कर दिया। चूँकि तालिबान सरकार ने पिछले तीन दशकों में पहली बार अफ़गानिस्तान की सीमाओं का मूल्यांकन किया, मेज़रमेंट किया, ऐसे में साफ़ है कि तालिबान POK को pakistan का हिस्सा नहीं बल्कि jammu kashmir का आधिकारिक तौर पर हिस्सा मानता है और वो क्लियर कहता है कि हमारा बॉर्डर डायरेक्ट भारत के साथ जुड़ा हुआ है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि POK नाम की कोई चीज़ pakistan की है ही नहीं, यानी वो भारत का हिस्सा है। दोस्तों, ऐसे में तालिबान सरकार के इस बयान से साफ़ नज़र आ रहा है कि तालिबान ने pakistan के कब्जे वाले कश्मीर के दावे को सिरे से खारिज कर दिया है। तालिबान के इस कदम से अफ़गानिस्तान की सीमा सीधे भारत के jammu kashmir इलाके से मिलेगी, जो दोनों देशों का सीधा पड़ोसी घोषित है। अब ऐसे में दोस्तों, जब ये खबर pakistan तक पहुंची, उसके बाद पाकिस्तानी जनता में कहीं ना कहीं ये रोष देखने को मिला है। उनके बयान आपको हम अगले खबर में बताएंगे। तो वहीं दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि आर्थिक सर्वेक्षण हमारी ताकत रेखांकित कर रहा है, हम विकसित भारत बनाने की ओर बढ़ रहे हैं। जी हां, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की ओर से loksabha और राज्यसभा में पेश किए गए आर्थिक सर्वेक्षण पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपनी प्रतिक्रिया दी। पीएम मोदी ने कहा कि आर्थिक सर्वेक्षण हमारी अर्थव्यवस्था की मौजूदा ताकत को उजागर करता है। पीएम ने कहा कि आर्थिक सर्वेक्षण हमारी सरकार की ओर से लाए गए विभिन्न सुधारों के परिणामों को रेखांकित करता है। मोदी जी ने आर्थिक सर्वेक्षण पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि हम एक विकसित भारत के निर्माण की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। ऐसे में मेरा भारत महान आप लोग comment में अवश्य लिखिएगा। तो वहीं बता दें, कनाडा ने दिया विदेशी छात्रों को झटका, स्टूडेंट वीजा लिमिट घटाकर कर दिया तीन लाख। जी हाँ, कनाडा ने विदेशी छात्रों को बड़ा झटका दिया है। कनाडा ने विदेशी छात्रों के वीजा पर कैप लगा दिया है। पिछले साल के मुकाबले कनाडा ने इंटरनेशनल स्टूडेंट वीजा में एक लाख तक की कटौती की है। कनाडा इस साल तीन लाख अंतर्राष्ट्रीय छात्रों को ही वीजा देगा, जबकि पिछले साल ये संख्या चार लाख सैंतीस हजार थी। तो वहीं बता दें, भारत का नया कीर्तिमान चंद्रयान तीन की सफलता पर इसरो को विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार। जी हां दोस्तों, आज भारत के लिए बड़े ही गर्व की खबर है। सबसे पहले आपको बता दें, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन बोले तो इसरो के चंद्रयान तीन मिशन को 2024 में विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार यानी आईएएफ वर्ल्ड स्पेस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। ये पुरस्कार 14 अक्टूबर 2024 को इटली में आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष सम्मेलन बोले तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल कांग्रेस में प्रदान किया जाएगा। जी हां दोस्तों, ऐसे में आप लोग इसरो को कांग्रेचुलेशन अवश्य कह दीजिएगा। तो वहीं बता दें, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं, लालू ने मांगा है नीतीश से इस्तीफा, जेडीयू ने कह दी ये बात। दोस्तों, लालू यादव ने कहा मोदी और नीतीश ने विशेष राज्य पर झुंझुना पकड़ा दिया है, तुरंत इस्तीफा दें सीएम। बता दें, केंद्र की एनडीए सरकार ने सोमवार को कहा कि अंतर मंत्रालय समूह यानी आईएमजी की रिपोर्ट 2012 के अनुसार बिहार को विशेष दर्जा नहीं दिया जा सकता है। बिहार में सत्तारूढ़ नीतीश कुमार की जनता दल यूनाइटेड को केंद्र सरकार के इस फैसले से बड़ा झटका लगा है, जो एनडीए में भाजपा की एक प्रमुख सहयोगी पार्टी है। बता दें कि जेडीयू काफी लंबे अरसे से बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग कर रही है। अब इस मुद्दे पर सियासत चरम पर है, जहां बिहार की मुख्यमंत्री विपक्षी पार्टी आरजेडी ने जेडीयू पर तंज कसा है, तो वहीं भाजपा ने भी अपनी बात रखी है। जेडीयू का कहना है कि हम अपनी मांग पर कायम हैं। आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव ने एक्स पर बयान जारी करके कहा कि नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार ने बड़ी निर्लज्जता से बिहार को स्पेशल स्टेट यानी कि विशेष राज्य पर झुंझुना पकड़ा दिया। विशेष राज्य का दर्जा नहीं तो विशेष पैकेज के नाम पर ही बिहार को कुछ भी दे दें। जेडीयू ये कहकर हुई भाजपा के सामने नतमस्तक। नीतीश कुमार तुरंत इस्तीफा दे, बोला था विशेष राज्य का दर्जा दिला देंगे, पर केंद्र ने मना कर दिया। ऐसे में सीएम को इस्तीफा देना चाहिए। बहरहाल दोस्तों, इस मुद्दे पर आपकी क्या राय होगी बताइएगा जरूर, और लालू प्रसाद यादव के बयान का क्या जवाब देंगे देना मत भूलिएगा। तो वहीं बता दें, लाडली बहना की तरह तीन करोड़ लखपति दीदी बीजेपी के मैनिफेस्टो की नब्बे उन्नीस गारंटी पूरी कर सकती है मोदी सरकार। जी हाँ, आम बजट यानी सरकारी वादों को पूरा करने का सबसे बड़ा जरिया है। loksabha चुनाव के पहले बीजेपी ने अपने घोषणा पत्र में मोदी की गारंटी के नाम से सैकड़ों वादे किए थे। मसलन करोड़ों परिवारों को पीएम आवास, बुजुर्गों को मुफ्त इलाज, सोलर पैनल के लिए सब्सिडी, स्टार्टअप्स के लिए लोन जैसी घोषणा की थी। अब ऐसे में माना यह जा रहा है कि इस बार लाडली बहना योजना की ही तरह तीन करोड़ लखपति दीदी को लेकर योजना ला सकती है मोदी सरकार। दोस्तों ये ऑफिशियल जानकारी नहीं है, लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि आज ऐसा हो सकता है। जी हाँ, तो वहीं ये थी अभी की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को अवश्य लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में ये बेल आइकन उसको जरूर दबा लीजिएगा ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और साथ ही साथ comment में जय हिंद कहते हुए वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर। मिलते हैं अगली बड़ी खबर में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।